Hello friends, welcome to my channel my food recipes. आज मैं आप लोगों के साथ fish ka khatta यानी machli ka khatta की Recipe शेयर करूंगी। फ्रेंड्स, अगर मेरी ये Recipe पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरी वीडियो आपको मिल जाए अपलोड होते ही। Fish ka khatta यानी machli ka khatta बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है छः पीस रोहू फिश। आप चाहे तो कतला या कोई भी फिश यूज कर सकते हो। फिश को पहले अच्छे से वॉश करके रखा है। कुछ सूखा हुआ मैंगो पीसेस आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम ले सकते हो। एक tablespoon mustard oil, two teaspoon mustard seed paste, half teaspoon हल्दी पाउडर, एक टीस्पून पाँच फोड़न, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हो। स्वाद के अनुसार नमक। पहले सूखा हुआ मैंगो पीसेस को अच्छे से वॉश करना है। अब इसको साइड में रखना है। अब फिश को थोड़ा नमक और हल्दी पाउडर से मैरिनेट करना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। अच्छे से मैरिनेट कर लिया है। अब इसको ढक्कन लगा के पंद्रह से बीस मिनट के लिए साइड में रखना है। मैरिनेट हो गया। अब इसको फ्राई कर लूँगी। एक पैन में मस्टर्ड ऑयल डाल के गरम कर लूँगी। अब इसमें मैरिनेटेड फिश डाल के चारों तरफ अच्छे से फ्राई करना है। एक साइड फ्राई हो गया। अब इसको पलट के दूसरे साइड को भी अच्छे से फ्राई कर लूँगी। चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो गया। अब इसको एक प्लेट में निकाल के साइड में रख दूंगी। अब सेम पैन में पांच फोड़न डाल के कुछ सेकंड के लिए स्टर करना है या जब तक ना एरोमा रिलीज हो जाए। अब इसमें वॉश किया हुआ ड्राई मैंगो पीसेस डाल के कुछ समय के लिए स्टर कर लूँगी। अब इसमें डाल दूंगी स्वाद के अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल के मिक्स कर लूँगी। लाल मिर्च पाउडर ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हो। अब इसमें अपने ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल के मिक्स करना है।
अब इसमें ढक्कन लगा के हाई फ्लेम में कुक करना है जब तक ना बॉयलिंग स्टार्ट हो जाए। कुछ समय के बाद ढक्कन निकाल लूँगी। अब बॉयलिंग स्टार्ट हो गया। अब इसमें फ्राई किया हुआ Fish डाल के स्लोली स्टर करना है। अब इसको ढक्कन लगा के मीडियम टू लो फ्लेम में तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लूँगी। अब ढक्कन निकल के इसमें मस्टर्ड सीड पेस्ट डाल के लो फ्लेम में धीरे धीरे मिक्स करना है। अब इसको ढक्कन लगा के मीडियम टू लो फ्लेम में दो से तीन मिनट के लिए पकाना है। अब ढक्कन निकाल लूँगी। अब ये रेडी हो गया। आप चाहे तो ग्रेवी को और भी थिक कर सकते हो। अब गैस का फ्लेम को ऑफ कर दूंगी और इसको ढक्कन लगा के तीन से चार मिनट के लिए इसी तरह स्टैंडिंग टाइम में रखने के बाद इसको एक सर्विंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। ये रेडी हो गया fish ka khatta. इसको गर्मा गर्म सर्व करना है राइस के साथ। फ्रेंड्स, अगर मेरी ये Recipe पसंद आया तो प्लीज़ लाइक, शेयर, कमेंट कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरी वीडियो आपको मिल जाए अपलोड होते ही। Thanks for watching.